तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, तभी आपको समझ में आएगा। राजस्थान की bstc के लिए दोस्तों जो वीडियो है वो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, जिसमें कंप्लीट आपको जीके मिलेगा। तो दोस्तों बिना किसी देरी के आज के सेशन को हम शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इस टॉपिक में अगर हम बात करें टोटल अगर इक्यावन क्वेश्चन इसमें हम बात करने वाले हैं, टोटल इक्यावन क्वेश्चन ये कंप्लीट हो जाएगा आपका। राजस्थान के लोक देवताओं से संबंधित आपका एक भी क्वेश्चन bstc से कोई भी एग्जाम हो उसमें आपका गलत नहीं होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं राजस्थान के कौन से लोक देवता का संबंध लाछा गुजरी से है, कौन सी से? पहले क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है कि राजस्थान के कौन से लोक देवता का संबंध लाछा गुजरी की प्रार्थना से है। यानी क्या न, क्या पूछा है कि राजस्थान का वो कौन सा लोक देवता है जिसका संबंध लाछा गुजरी की प्रार्थना से है। यह रीट लेवल फर्स्ट में तेईस जुलाई 2022 को क्वेश्चन है वो पूछा गया था, आप पेपर भी उनका देख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा तेजाजी महाराज, है ना। तेजाजी देख सकते हैं, इनका विवरण भी दिया गया है। तेजाजी खडनाल नागौर ताहड़जी राज कुंवरी के यहाँ माघ शुक्ल चतुर्दशी को एक हज़ार तिहत्तर ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। ससुराल अगर बात करें किसका, तेजाजी का, न कि लाछा गुजरी का। तेजाजी का जो ससुराल था वो पनेर, और तेजाजी की पत्नी का नाम अगर बात करें तो पेमल था। लाछा गुजरी की गायों को मेर से, मेर एक जाति है, उनसे बचाने में तेजाजी जो महाराज है वो शहीद हो जाते हैं। और सुरसरा जो किशनगढ़ जो अजमेर में आता है वहाँ पर भाद्रपद शुक्ल दशमी को इनकी मृत्यु हो जाती है, वो शहीद हो जाते हैं। तो वहाँ पर उनको यानी जो भाद्रपद शुक्ल जो दशमी उनको तेजा दशमी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। नेक्स्ट हम बात करते हैं परबतसर का मेला किस लोक देवता की स्मृति में आयोजित किया जाता है। ये लैब असिस्टेंट में क्वेश्चन पूछा था होम साइंस 2022 में 30 जून को। यानी परबतसर का मेला किस लोक देवता की स्मृति, स्मृति का मतलब होता है याद में, यानी परबतसर का जो मेला है वो कौन से लोक देवता की याद में आयोजित किया जाता है। तो परबतसर आपको पता ही है नागौर में है, और यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो तेजाजी महाराज होगा। तो तेजाजी की याद में पे मेला है वो लगता है। और इनका जन्म परिचय मैंने पहले ही आपको बता दिया है, ये एक बार आप रफ कॉपी में या अपनी जो फेयर कॉपी वगैरह आप नोट्स बना रहे हो उसमें आप इसको एक बार नोट कर लेना। तो यहाँ से हंड्रेड एंड वन परसेंट क्वेश्चन आता है। परबतसर मेला तेजाजी की स्मृति यानी उनकी याद में आयोजित किया जाता है। प्रसिद्ध पशु मेला नागौरी बैलों एवं बीकानेरी ऊँटों के क्रय विक्रय यानी खरीदने और बेचने के लिए विख्यात है। यानी तेजाजी का जो मेला है परबतसर नागौर, वो नागौरी बैलों के लिए। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नागौरी बैलों और बीकानेरी ऊँटों के लिए प्रसिद्ध मेला कौन सा है, तो आपको लिखना है परबतसर मेला, ऐसा यहाँ पर आपको लिखना है। अगर ऑप्शन में परबतसर मेला नहीं है तो तेजा पशु मेला भी आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि तेजाजी से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा स्थल सुमेलित नहीं है। यह देख सकते हैं क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है, हर बार इसमें कम लिखा हुआ मैंने, लेकिन उसमें जो है वो इसकी पेज के में मतलब ज़्यादा जगह लेने के कारण इसमें कम लिखा जाता है, लेकिन हंड्रेड एंड वन परसेंट हर बार ये क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तेजाजी से संबंध निम्नलिखित में से कौन सा स्थल या सुमेलित नहीं है। इसमें आप पहला है खड़नाल, इनका जन्म हुआ था पनेर, ननिहाल, सुरसुरा समाधि स्थल, परबतसर मेले का स्थान। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो पनेर। पनेर में अगर बात करें तो तेजाजी का दोस्तों क्या हुआ था, ननिहाल नहीं है तेजाजी का, ठीक है। पनेर में तेजाजी का क्या दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं, यहाँ से देख सकते हैं कि तेजाजी का जन्म के बारे में, ठीक है।
तेजाजी का जन्म स्थल खड़नाल में हुआ था एक हज़ार तिहत्तर ईस्वी में, अभी हमने पहले बात करी थी। पनेर यहाँ पर ननिया लेकर, लेकिन पनेर अगर बात करें तो तेजाजी का क्या था दोस्तों? सासरा था, ससुराल था। पत्नी का नाम पेमल दे था, बिल्कुल। समाधि सुरसुरा, ये आपको ध्यान में रखना। तेजाजी से संबंधित जितने भी स्थल है वो आपको ध्यान रखना होगा। सुरसुरा किशनगढ़ में आता है। मेला पर्वतसर नागौर में लगता है भाद्रपद शुक्ल दशमी के दिन, और जो तेजा दशमी कहते हैं वो भाद्रपद शुक्ल पक्ष की जो दशमी होती है उन्हीं को कहते हैं। तेजाजी का अगर आपसे ननिहाल पूछा जाए तो तेजाजी का ननिहाल दोस्तों कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर देख सकते हैं किशनगढ़ में एक क्षेत्र आता है त्योंद, वहां पर इनका ननिहालगढ़। किशनगढ़ कहाँ पर आता है आप कमेंट करके हमें जरूर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तेजाजी के जन्म स्थल कौन सा है। तेजाजी का जन्म स्थल कौन सा है यहाँ पर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर जो इसका बी होगा वो इनका बिल्कुल राइट होगा, खड़नाल। तो खड़नाल में इनका जन्म स्थल है वो पूछा यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तेजाजी नागवंशी जाट धोलिया गोत्र से थे। एक हज़ार तिहत्तर में जन्म हुआ था, एक ग्यारह सौ तीन ईस्वी में। यहाँ पर देख सकते हैं चतुर्दशी, घोड़ी लीलन, श्रृंगारी है। और प्रतीक अगर बात करें तो तेजाजी की तलवारधारी अश्वारोही, अश्व यानी घोड़ा, घोड़े के ऊपर बैठे हुए तेजा दशमी। यहाँ पर थोड़ा सा इसकी जो व्याख्या है वो आप आराम से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, आप देख सकते हैं तेजाजी के चबूतरों को थान तथा पुजारी को किस नाम से जाना जाता है। यानी जो तेजा जो तेजाजी महाराज है उनका जो चबूतरा होता है, ठीक है, जैसे राजस्थान आपको पता होगा जो पश्चिमी राजस्थान है, बाड़मेर, जैसलमेर, जालोर वाला ये जो क्षेत्र है, बीकानेर वगैरह, बाड़मेर वगैरह में जहाँ पर अगर जाते हैं आप तो जहाँ के जो लोक देवता वगैरह हैं तो उनके जो जो थान होता है उनको चबूतरा नहीं कहते, उन्हीं को थान ही कहते हैं, ठीक है। तो तेजाजी के चबूतरों को थान अथवा पुजारी को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर आपको पता होगा घोड़ला है ना। तेजाजी का जो चबूतरा होता है उनको थान कहते हैं और पुजारी को दोस्तों घोड़ला कहते हैं। ये आपको ध्यान में रखना। इनकी छोटी सी व्याख्या आप एक बार जरूर देख लेना वीडियो को रोक करके, हम आपका ज़्यादा टाइम है वो खराब नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि लोक देवता तेजाजी महाराज का जो पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी कहाँ स्थित है? यानी लोक देवता तेजाजी महाराज है उनका जो एक पवित्र जो तीर्थ स्थल है बांसी दुगारी। यहाँ से पूछा बांसी दुगारी कहाँ पर स्थित है, तो बांसी दुगारी दोस्तों ब से बांसी तो ब से बूंदी में स्थित है। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2013 में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं लोक देवता तेजाजी जैसे नागों का देवता जिसको काला बाला देवता कहते हैं, कृषि का उपकारक कहते हैं। यानी जब राजस्थान में जो कृषि वगैरह करते हैं ना जो अपने किसान, तब है वो तेजाजी महाराज के नाम के वो जो हल होता है ना, जिनको हल कहते हैं, उनकी एक राखी बांधी जाती है तेजाजी महाराज के नाम। मुख्य मेला लगता है तेजाजी का पर्वतसर नागौर में तेजा दशमी के दिन, भाद्रपद शुक्ल दशमी के दिन। और स्थल अगर बात करें तो खलना खर, जो खरनाल नागौर है वहाँ पर। जन्म स्थान पर इनका है पर्वतसर नागौर में, सुरसुरा, मंडावरिया, सेदरिया, बावता, अजमेर, दुगारी, बूंदी, कर्मस्थली, सीताबाड़ी, बारा। तो यह जो कुछ स्थान दिए गए जैसे सुरसुरा, मंडावरिया, सेदरिया, बावता, ये अजमेर के और दुगारी बूंदी, तो ये कुछ स्थल है जो आपको थोड़ा सा अलग से याद रखना होगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोक देवता माने जाते हैं, यानी इसमें राजस्थान के सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोक देवता माने जाते हैं तेजाजी, कबीर, तुलसीदास और सूरदास। कबीर, तुलसीदास और सूरदास ये तो आपको पता है राजस्थान के अपने लोक देवता नहीं, ये तो अपने क्या है कवि है। ये आरपीएससी सेकंड ग्रेड में क्वेश्चन पूछा था 2011 में, इतना सरल क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा तेजाजी महाराज। और इनकी थोड़ी सी व्याख्या है जो आप आराम से आप सभी को पढ़नी आवश्यक है, ठीक है। मैं आपको ज़्यादा इसीलिए नहीं टाइम ले रहा हूँ क्योंकि टाइम कम है आपके एग्जाम में, तो जल्दी से जल्दी हम आपको पूर्ण करवाते हैं। तो इनकी जो व्याख्या है आप यहाँ पर देख देख रही है आपको, थोड़ी सी आपको वीडियो को एक बार रोक करके फिर उसको देख करके नोट करने के बाद पुनः वीडियो को स्टार्ट करिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं कि किस लोक देवता की पत्नी मृत्यु के बाद सती हो गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकंड ग्रेड संस्कृत एजुकेशन में क्वेश्चन पूछा था 2019 में। राइट आंसर होगा तेजाजी महाराज। तेजाजी नागों के देवता, गायों के मुक्तिदाता, यानी गायों को छुड़ाया था किससे, मेहर लोगों से। कृषि उप, उपकारक देवता इनको कहते हैं, धोलिया वीर कहते हैं। सेंद्रिया ब्यावर अजमेर, ये एक क्षेत्र है सेंद्रिया ब्यावर अजमेर, वहां पर उन्होंने सर्प ने इनको वो क्या किया था, डस लिया था। निर्वाण यानी इनके ये जो शहीद हुए थे वो, यानी जो किताब में इसको मृत्यु लिखा हुआ, तो सुरसुर अजमेर में हुआ था। भाद्रपद शुक्ल दस तारीख अगर बात करें तो इकतीस तेईस अगस्त एक ग्यारह सौ तीन में, और पत्नी का नाम पेमलदे जो सती हुई थी, इनको ध्यान में आपको रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अपना है नौवां। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कि राजस्थान के कौन से लोक देवता को धोलिया वीर के नाम से जाना जाता है। तो आपको पता ही है किसको जाना जाता है, धोलिया वीर अपने जो तेजा जी को जाना जाता है, ठीक है। धोलिया वीर के नाम से प्रसिद्ध है। जन्म स्थल पहले हमने बता बता दिया आपको, नागवंशी जाट के धोलिया गोत्र से हैं। अगला क्वेश्चन है कि राजा अजमाल, या यहाँ पे लिखा हुआ है कि राजा अजमल किस लोक देवता के पिता थे। लैब असिस्टेंट ज्योग्राफी में क्वेश्चन पूछा है। राजा जो अजमल थे वो बाबा रामदेव जी के, आपको पता है उनके जो पिता थे, यानी लोक देवता रामदेव जी के पिता का नाम राजा अजमल था। राजा अजमल ने संतान प्राप्ति की कामना में भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की और रामदेव जी ने रुणिचा में व्याप्त भेदभाव को मिटाने के लिए कामड़िया पंथ चलाया था। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कामड़िया पंथ किसने चलाया था? वो तो बाबा रामदेव जी ने चलाया था। और आपको मैं एक बता देता हूँ कि ऐसा भी वो क्वेश्चन ठीक है वो आगे आ जाएगा, मैं वहीं पर बता दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लोक देवता को कपड़े तथा मिट्टी के घोड़े की प्रतिकृति जो है वो समर्पित की जाती है, है ना। कपड़े का घोड़ा आपको पता ही है बाबा रामदेव जी को चढ़ाया जाता है रुणिचा में। इनका जन्म बाबा रामदेव जी, यहाँ पर थोड़ी सी व्याख्या वो आप एक बार देख लेना। इसको पीरों का पीर कहते हैं, रुणिचा का धनी, रामसा पीर, कृष्ण का अवतारी माना जाता है। बाबा रामदेव का जन्म उंडू काश्मीर शिव तहसील बाड़मेर में इनका जन्म हुआ था। भाद्रपद शुक्ल दो को इनका जन्म हुआ था। मेला लगता है भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से लेकर के भाद्रपद शुक्ल दसवीं तक, ठीक है। सांप्रदायिक सद्भावना का मेला बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। सांप्रदायिक सद्भावना का मतलब होता है एकमात्र ऐसा लोक देवता राजस्थान के बाबा रामदेव जी, जहां पर हिंदू और मुस्लिम दोनों संप्रदाय के लोग हैं उनके मंदिर में आते हैं। वहां पर भक्तों के द्वारा कपड़े एवं जो मिट्टी है उनके घोड़ों की प्रतिकृति वहां पर है वो समर्पित की जाती है बाबा रामदेव जी के लिए।
अगला क्वेश्चन है, किस लोक देवता ने गायों की रक्षार्थ है जो प्रत्यक्ष युद्ध नहीं किया था? ये चार ऑप्शन इसमें से कौन से लोक देवता हैं जिन्होंने गायों के लिए वो युद्ध नहीं किया है? तो ये ए आर ओ जो है उसमें क्वेश्चन पूछा था, आपको पता ही है रामदेव जी ने गायों के लिए इसमें वो इन्होंने युद्ध नहीं किया था। तो थोड़ी सी यहाँ पर व्याख्या दी गई है जो आप आराम से इसको पढ़ सकते हैं, अपनी नोट भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस लोक नायक के मेले को सांप्रदायिक सद्भावना का प्रतीक माना जाता है? इंपॉर्टेंट, यही मैं आगे पहले बात कर रहा था, तो ये राइट आंसर होगा रामदेव जी। अभी हमने ऊपर भी पढ़ा था, इसका राइट आंसर होगा बिल्कुल, क्योंकि यह जो रामदेव जी रुणिचा में व्याप्त जो भेदभाव है उनको मिटाने के लिए कामड़िया पंथ इन्होंने चलाया था। क्वेश्चन आ सकता है कि कामड़िया पंथ किसने चलाया था? तो बाबा रामदेव जी ने चलाया था। रामदेव जी अगर बात करें जैसलमेर में भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से यहाँ पर उन्होंने उनका वो भाद्रपद शुक्ल एकादशी तक इनका मेला भरता है, आपको ध्यान में रखना। सद्भावना का राजस्थान में सबसे बड़ा प्रतीक माना जाने वाला मेला कौन सा है? तो दोस्तों सांप्रदायिक सद्भावना के लिए सबसे बड़ा मेला बाबा रामदेव जी का मेला है जो रुणिचा में भरता है भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से लेकर के एकादशी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामड़िया पंथ का संस्थापक कौन था? देख सकते हैं क्वेश्चन तीन बार रिपीट हुआ। ये दोस्तों जो क्वेश्चन इसमें क्या लिखा हुआ है कि जो अभी हाल ही में जो क्वेश्चन रिपीट हुए हैं वो इसमें मतलब उनका जो साल यानी कौन से साल में पूछा गया, जैसे 2019 से 20 से 22 से, तो ये नवीनतम जो अभी हाल ही में पूछे गए वो है। और इससे पहले तो ये कई बार क्वेश्चन पूछे गए, लेकिन इसमें जो सन वगैरह वो हमने नहीं लगाई है, ठीक है। कामड़िया पंथ का संस्थापक अगर पूछा जाए तो अभी हमने आपको बता था, बताया था संत बाबा रामदेव जी महाराज है। और कामड़िया पंथ के बारे में थोड़ी सी यहाँ पर जानकारी लिखी गई है और इसमें कौन सा नृत्य वगैरह किया जाता है वो भी हमने यहाँ पर इसमें वो लिखा गया है। तो एक बार वीडियो को आप जो देख करके रोक करके आप देख सकते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कामड़ जो जनजाति जो जाति है वो प्रमुख पादल गांव पाली में निवास करती हैं। तेरे ताली नृत्य कामड़ जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि तेरे ताली नृत्य का संबंध किस लोक देवता से है? तो बाबा रामदेव जी का संबंध है। बाबा रामदेव जी ने कामड़िया पंथ का जो उन्होंने संचालन किया था, तो वहाँ ये आपको ध्यान में रखना। तेरह मंजीरे वगैरह, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान लोक गीतों में गाए जाने वाले नेतल का भरतार किस लोक देवता के संदर्भ में? नेतल का भरतार अगर बात करें तो ये रामदेव जी महाराज से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो राजस्थान के गांवों से बिलोंग करने वाले जो स्टूडेंट है उन सभी को ये पता हो और ज्ञात भी, उनको गाना भी ज्ञात होगा। किस किस को यह गाना है जो याद है वो कमेंट करें हमें जल्दी से। यह देख सकते हैं इनकी थोड़ी सी जो है इनका जन्म देख सकते हैं, उंडू काश्मीर बाड़मेर में इनका जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है, रामदेव जी के भक्तों के द्वारा गाए जाने वाला गीत आपको पता है कौन सा? रामदेव जी के भक्तों के द्वारा गाए जाते हैं, क्या गाए जाते हैं? ब्यावले, पहाड़े, कवाली और विवाह। तो इसका राइट आंसर होगा बाबा रामदेव जी के क्या गाए जाते हैं? ब्यावले गाए जाते हैं। ये जेल प्रहरी परीक्षा 2017 में फर्स्ट जो शिफ्ट हुआ था उसमें क्वेश्चन पूछा था। ये इसके बारे में, ब्यावले के बारे में थोड़ी सी यहाँ पर जानकारी दी गई है, वो आप देख सकते हैं। कवाली किसमें गाई जाती है दोस्तों? कवाली आप देख सकते हैं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, जिसका उर्स अजमेर में भरता है, उसके द्वारा है वो आयोजित होती है। अगला क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह है।
ये परफेक्ट देखिए, उस स्थान को चुनी है जो चिन्हित कीजिए, यानी उस उस स्थान को चुनना है जो किसी भी प्रकार लोक देवता रामदेव जी से संबंधित नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से कौन सा स्थान है वो बाबा रामदेव जी से संबंधित नहीं है। ये कॉलेज लेक्चरर पेपर थर्ड में 22 सितंबर 2021 को क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पूछा गया है। तो आपको पता होगा रुणिचा, और इसका राइट आंसर होगा रुणिचा, पोकरण, मसूरी, ये तीन तो बाबा रामदेव जी से संबंधित। लेकिन बनेड़ा, बनेड़ा अगर बात करें तो ये मूल रूप से अपने कहाँ पर स्थित है दोस्तों बनेड़ा? यहाँ पर देखिए रामसा पीर, जो रामदेव जी, रामसा पीर यानी बाबा रामदेव जी हैं, इनको रामसा पीर जो कहते हैं वो मुस्लिम लोग कहते हैं रामसा पीर। रुणिचा या राधणी है ना, रुणिचा राधणी कहते हैं बाबा रामदेव जी को। पीरों का पीर, कृष्ण का अवतार, सांप्रदायिक सद्भावना के लोक देवता, तंवर वंशी राजपूत, सांप्रदायिक सद्भावना का मेला, प्रमुख स्थल बिराठिया पाली, उंडू काश्मीर बाड़मेर, खुंडियास अजमेर, छोटा रामदेवरा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, छोटा रामदेवरा, छोटा रामदेवरा मसूरिया जोधपुर, सुरता खेड़ा चित्तौड़गढ़, कोटड़ा बाड़मेर, हल्दिया अलवर और छोटा रामदेवरा है ना, छोटा रामदेवरा गुजरात। ये आपको ध्यान में रखना, रामदेव जी से संबंधित इंपॉर्टेंट ये कुछ है वो तथ्य हैं जो आपको याद होने अनिवार्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामदेवरा का प्राचीन नाम क्या था? यह क्वेश्चन देख सकते हैं, 2017 में जेल प्रहरी जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा था कि रामदेवरा का जो प्राचीन नाम है वो क्या है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रुणिचा, है ना, रुणिचा इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। और इसकी व्याख्या आप इसे एक बार इसको देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कि उन्नीसवां है कि वह जिला जिसमें लोक देवता रामदेव जी की समाधि अवस्थित है। अवस्थित का मतलब है वहाँ पर वर्तमान में बाबा रामदेव जी की समाधि आपको पता ही है कहाँ पर स्थित है, तो यहाँ पर आपको ध्यान में होना चाहिए। रामदेव जी की जो समाधि है वो जैसलमेर में स्थित है, बिल्कुल सी ऑप्शन इसका is the correct answer. Next question देख सकते हैं और इनकी व्याख्या आप देख सकते हैं। बीसवां क्वेश्चन है, नेजा, नेजा क्या है? ये कोई कॉलेज लेक्चरर में क्वेश्चन पूछा। नेजा अगर बात करें रामदेव जी की जो पंचरंगी पताका है, जो ध्वजा है, उन्हीं को कहते हैं। व्याख्या आप आराम से देख लेना। नेजा जम्मा रिखिया किस स्थानीय लोक देवता से संबंधित है? तो ये रामदेव जी से संबंधित है। नेजा आपको पता है जो ध्वजा होती है पंचरंगी पताका। जम्मा अगर बात करें तो ये अपने बाबा रामदेव जी से संबंधित जो जागरण वगैरह रात को जो रखते हैं वो होता है। और रिखिया अगर बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं कि रिखिया रामदेव जी के मेघवाल जाति के जो भक्त होते हैं उनको रिखिया कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोक देवता गोगा जी की समाधि गोगा मेड़ी राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? गोगा मेड़ी आपको पता हनुमानगढ़ में स्थित है। अब इन जन्म परिचय के बारे में हम बताते हैं। गोगा जी का जन्म ददरेवा चूरू में हुआ था, जहाँ पर उनको शीर्ष मेड़ी कहते हैं। समाधि अगर बात करें स्थल जिन्हें गोगा मेड़ी, उनको हनुमानगढ़ में उनको धुरमेड़ी। एक है शीश मेड़ी, जहाँ पर गोगा जी का जन्म हुआ था। शीश मेड़ी अगर पूछा जाए तो जहाँ पर गोगा जी का जन्म हुआ यानी ददरेवा चूरू, स से शीर्ष मेड़ी तो स से चूरू यानी ददरेवा चूरू। धुरमेड़ी अगर बात करें तो हनुमानगढ़ गोगा मेड़ी जहाँ पर उनका समाधि स्थल है। ओल्डी अगर बात करें गोगा जी की ओल्डी तो सांचौर जालोर, आपको पता ही होगा सांचौर किसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अभी नवीनतम जिला भी बना है और पेपर आउट में भी सांचौर सबसे फर्स्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो गोगा जी की ओल्डी है वो सांचौर जालोर है।
ये आपको ध्यान में रखना है। और हिंदू नागराज अथवा मुस्लिम गोगा पीर के रूप में भी जो पूजा करते हैं, पूजा स्थल प्राय खेजड़ी वृक्ष के नीचे होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है लोक देवता गोगा जी की जन्म स्थली पूछा। ये देख सकते हैं एसआई प्लाटून कमांडर 2021 में क्वेश्चन पूछा था। यानी यह दोस्तों जो क्वेश्चन अभी जो हाल ही में जो राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर का जो रिजल्ट जारी हुआ है उसी एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा था तेईसवां कि लोक देवता गोगा जी की जन्मस्थली के बारे में। तो जन्मस्थली कौन सी है दोस्तों? जन्मस्थली आपको पता है, मैंने अभी बताया था ददरेवा चूरू में है, जिनको शीर्ष मेड़ी कहते हैं। और गोगा मेड़ी जहाँ पर दोस्तों उनकी क्या हुई थी, शीर्ष मेड़ी, शीर्ष मेड़ी जो कहते हैं वो ददरेवा चूरू को कहते हैं, जहाँ गोगा जी का जन्म हुआ था। और गोगा जी की जहाँ पर समाधि बनी हुई है उनको गोगा मेड़ी कहते हैं, जिनको ध्रुव मेड़ी कहते हैं, जो हनुमानगढ़ में स्थित है। तो थोड़ा सा यहाँ पर आप देख सकते हैं गोगा जी महाराज जिनको सांपों के देवता कहते हैं, गोगा पीर ये वगैरह उनके जो उपनाम वगैरह, तो ये एक बार आप देख लेना। और गोगा जी की ओडी आपको पता है कहाँ पर है, सांचौर में है। खेजड़ी का पेड़ किससे संबंधित है? खेजड़ी का पेड़ पूछा दोस्तों किस लोक देवता से संबंधित है? वैसे सभी से संबंधित है, लेकिन यहाँ पर जो होता राइट आंसर है वो अपने गोगा जी राइट आंसर होगा इनका, क्योंकि खेजड़ी जो एकमात्र ऐसा वृक्ष है पश्चिमी राजस्थान में जहाँ पर जो गांव वगैरह है उसमें प्रत्येक लोक देवता की जो थान वगैरह है वो खेजड़ी वृक्ष के नीचे भी उपस्थित है, अवस्थित है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि राजस्थान के किस लोक देवता ने महमूद गजनवी से युद्ध किया था। दो बार क्वेश्चन देख सकते हैं, रिपीट हुआ सत्रह में और बीस में। राइट आंसर होगा गोगा जी महाराज, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, इसकी व्याख्या देख लीजिएगा। ये अगला क्वेश्चन है कि लोक देवता गोगा जी किस शासक के समकालीन माने जाते हैं? अभी क्वेश्चन आया था किसके समकालीन है, महमूद गजनवी, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जो एक विदेशी शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इंपॉर्टेंट ये देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर अपना सत्ताईस है कि लोक देवता गोगा जी के थान अर्थात जो जो सामान्य जो थान होता है वो कौन से वृक्ष के नीचे होता है? तो अभी हमने पढ़ा था किसके नीचे होता है, खेजड़ी के नीचे, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। गोगा जी का जन्म स्थल लिखा हुआ चूरू में हुआ था, ददरेवा में। गोगा जी को सांपों का देवता कहा जाता है। महमूद गजनवी जिन्हें उन्होंने गोगा जी को जाहर पीर कहा था, यानी अगर क्वेश्चन पूछा जाए जाहर पीर किस लोक देवता को कहते हैं तो गोगा जी को कहते हैं। गोगा जी का थान खेजड़ी वृक्ष के नीचे होता है। चूरू जिले का ददरेवा जो गांव है वो किससे संबंधित है? रीट में पूछा था 2018 में। चूरू का ददरेवा गांव गोगा जी से संबंधित है, आपको पता है जहां पर गोगा जी का जन्म हुआ था। क्या इसकी माता का नाम था? केमल देव था। पिता का नाम अगर बात करें तो जेवर, जिसको जीवराव चौहान कहते हैं। और गोगा जी के बहनों का क्या नाम था, आप कमेंट करके जरूर बताइए। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस लोक देवता का मुख्य मंदिर कोल्लू में स्थित है? कोल्लू दोस्तों कहाँ पर है आपको पता ही है, जो कोल्लू स्थित है राजस्थान के फलोदी जोधपुर में स्थित है। और कोल्लू का संबंध अगर पूछा जाए तो पाबूजी राठौड़ से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पाबूजी राठौड़ जिन्हें ऊँटों का देवता कहते हैं, राड़ फाड़ पाबूजी कहते हैं इनको, लक्ष्मण का अवतार कहते हैं। जन्म अगर बात करें पाबूजी के बारे में तो कोल्लू फलोदी जोधपुर में इनका जन्म हुआ है और बारह सौ उनतालीस चैत्री अमावस्या का इनका जन्म हुआ, इसीलिए इनका जो मेला है वो चैत्री अमावस्या के दिन इनका मेला लगता है। पाबूजी राठौड़ के पिता का नाम धांधल देव जो था, माता का नाम कमला देव, पत्नी का नाम फूलम देव जिनको सुप्यारे देव के नाम से जाना जाता है। पाबूजी के गुरु का नाम अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं समर्थ भारती इनके हैं। और पाबूजी की घोड़ी का रंग अगर पूछा जाए तो केसर कालमी घोड़ी है। पाबूजी का मेला अगर पूछा जाए तो चैत्र अमावस्या के दिन मेला लगता है। पाबूजी की फड़ अगर बात करें तो फड़ है वो छोटी जो फड़ है वो सबसे लोकप्रिय है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान में रखना। पाबूजी से संबंधित जितने भी नो जो तथ्य हैं, जो इंपॉर्टेंट जो थॉट्स है वो हमने आपको बता। दोस्तों क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीस है कि निम्नलिखित में से किसे मारवाड़ में सर्वप्रथम ऊँट लाने का श्रेय जाता है? यानी मारवाड़ में, यानी अपने जो पश्चिमी राजस्थान में वो मारवाड़ वाला क्षेत्र कहते हैं, जोधपुर पाली वगैरह वाला क्षेत्र, इसमें बीकानेर वाला, तो इसमें सर्वप्रथम ऊँट लाने का जो श्रेय जाता है वो पाबूजी राठौड़ का जाता है। पाबूजी राठौड़ को अगर बात करें तो उनको ऊँटों का देवता कहते हैं, प्लेग रक्षक कहते हैं, ठीक है, जो प्लेग एक बीमारी आई थी पहले, ठीक है, उनको उनका रक्षक कहते हैं, गो रक्षक कहते हैं और इसको लक्ष्मण का अवतार माना जाता है। जन्म अभी हमने पहले आपको बता दिया था, वो आप ज़्यादा इसमें देखने की ज़रूरत नहीं है। मेहर जाति के मुसलमान इनको पीर मान करके पूजा करते हैं और थोरी जाति के जो लोग हैं वो इनके आराध्य होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। मेला आपको पता ही मैंने आपको बता रखा है। अगला क्वेश्चन है कि आ, कौन से लोक देवता को ऊँटों के देवता के नाम से पूजा जाता है? अभी हमने पढ़ा है, पाबूजी को जाना जाता है। आ, अगला क्वेश्चन, ये देखो पाबूजी के बारे में थोड़ी सी यहाँ पर इनकी जानकारी दी गई, ऊँटों का देवता, प्लेग रक्षक, जो हर बार सेम टू सेम आती है। थोड़ी सी व्याख्या आप अगर पढ़ना चाहते हो तो इनको वीडियो को एक बार रोक देना है, रोकने के बाद में देखना, लिख लेना, उसके बाद में वीडियो को पुनः स्टार्ट करना है। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कि जाहर पीर के नाम से कौन से लोक देवताओं को जाना जाता है? जाहर पीर आपको पता ही है, जाहर पीर के नाम से अगर हम बात करें तो गोगा जी को जाना जाता है। डी ऑप्शन बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर होगा। ये इनकी थोड़ी सी व्याख्या है जो हमने पहले आपको बता रखी है। अगला क्वेश्चन है, पाबूजी का मुख्य तीर्थ स्थल कौन सा है? पाबूजी का मुख्य तीर्थ स्थल अगर आपसे पूछा जाए तो कोलू गांव है, जो राजस्थान के कौन से क्षेत्र में आता है दोस्तों? यहाँ पे देख सकता है पाबूजी का मुख्य तीर्थ स्थल कोलू गांव है। पाबूजी ऊँटों के देवता, प्लेग रक्षक, राड फाड़ के देवता, लक्ष्मण का अवतार। जन्म अगर बात करें कोलू फलोदी जोधपुर में, अमावस चैत्र अमावस्या बारह सौ उनतालीस ईस्वी में। पिता का नाम धांधलदेव, माता का नाम कमलादेव, जो हमने पहले ही आपको बता रखा। सबसे छोटी फड़ अगर आपसे पूछा जाए कि राजस्थान का कौन सा लोक देवता जिसकी सबसे छोटी फड़ है तो पाबूजी की है। लोकप्रिय फड़ अगर पूछा जाए तो भी ये कौन सी है? पाबूजी महाराज की है या पाबूजी राठौड़ की है। पाबूजी को किसका अवतार माना जाता है? तो लक्ष्मण का अवतार हमने पहले ही बता रखा, थोड़ी सी व्याख्या देख लेना आप। संत पाबूजी के शिष्य मुख्यतः कौन है? पाबूजी के संत जो इनके जो मुख्य शिष्य कौन है? तो आपको पता है इनका जो मुख्य रेबारी जाट है, जेबा सॉरी जो रेबारी जाति के लोग हैं वो राय का रेबारी, वो इनके यानी कि रेबारी क्या रखते हैं? ऊँट रखते हैं। ये आपको ध्यान में होना चाहिए। और ऊँटों के देवता भी कहते हैं किसको? पाबूजी राठौड़ को। व्याख्या आप देख लेना इनके जो रावण हत्ता वाद्य यंत्र के साथ इनकी फड़ है वो गायन होता है, सबसे छोटी फड़ होती है, सबसे लोकप्रिय फड़ होती है। अब नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों? सुमेलित करना है। अब सुमेलित यहाँ पर आपको कैसे करना है? एक साइड में लोक देवता दिए हुए हैं और एक साइड में उनका संबंध दिया गया है। यानी सर्प का संबंध किससे है? तो गोगा जी का संबंध सर्प से हो गया, करणी माता का संबंध चूहे से हो गया। आपको पता होगा करणी माता के जो चूहे होते हैं सफेद चूहे, उनको काबा के नाम से जाना जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। करनी माता यानी कल्लाजी राठौड़ आपको पता ही है, और पाबूजी राठौड़ है जो ऊँटों के ऊँटों का संबंध है नहीं। सबसे पहले बात करते हैं कल्लाजी राठौड़ का, तो भूत प्रेत से है, ठीक है। गोगा जी का अगर बात करें तो ये अपने सर्प से संबंधित है, करनी माता चूहा से संबंधित है और पाबू जी का संबंध ऊँटों से है। तो यह ज़्यादा ऑप्शन मिलाने की जरूरत नहीं है, आप एक बार व्याख्या देख लेना बस। अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सैंतीसवां क्वेश्चन है, एक साइड में लोक देवता और एक उनके मुख्य तीर्थ स्थल, ठीक है। तलीनाथ जी का अगर बात करें तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा? पाबूजी राठौड़, देवनारायण जी, तेजा जी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आपको इनका तली तलीनाथ का याद नहीं है तो इस जो आपको याद है सबसे पहले उन्हीं का आपको देखना है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हम बात करते हैं तलीनाथ का संबंध पांचोटा गांव जालोर से है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपको। यानी पहले में आपका एक नंबर, पहले में एक नंबर कौन सा है? पहले में एक नंबर यह दिख रहा है और यह दिख रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं तलीनाथ का संबंध पांचोटा गांव से है, उनका मुख्य तीर्थ स्थल है। तेजा जी का संबंध आपको पता ही है पर्वत से नागौर से है। देवनारायण जी का संबंध आसींद भीलवाड़ा से है और पाबू जी का संबंध कोलू गांव फलोदी से। तो आप इनको मिलान कर लेना है। और इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? चार बिल्कुल राइट होगा, एक बी डी और सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। थोड़ी सी व्याख्या आप इनको देख लेना है। अगला गांव से बेंगटी गांव किस लोक देवता से संबंधित? सेकंड ग्रेड में क्वेश्चन पूछा था, सॉरी लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड में पूछा था। बेंगटी गांव का संबंध अगर पूछा जाए तो ये जो हड़बूजी है महाराज उनका संबंध है और इनकी व्याख्या आप देख सकते हैं। हड़बूजी महाराज इनको शास्त्र शकुन शास्त्र के ज्ञाता कहते हैं, ठीक है, शकुन शास्त्र के ज्ञाता कहते हैं। इनके गुरु का नाम बालीनाथ था। प्रमुख स्थान अगर पूछा जाए तो बेंगटी गांव फलोदी इनका इनका मूल स्थान था। अगर आपसे पूछा जाए राजा पूछा जाए कि राजस्थान के कौन से लोक देवता हैं जिनका संबंध बैलगाड़ी से है, बैलगाड़ी जिनकी पूजी जाती है, तो बेंगटी गांव वाला आपको ध्यान में रखना है हड़बूजी महाराज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा युग में सम्मिलित नहीं है, तो इसमें आपको कौन सा सम्मिलित नहीं है? पाबूजी कोलू, तेजाजी खड़नाल, मलीनाथ गागरोन, गोगा जी ददरेवा। सी ऑप्शन गलत है, मलीनाथ जो है वो गागरोन से नहीं है। पाबूजी का जन्म वगैरह तो इस बार इसका देख लेना। मलीनाथ जी का जो जन्म है दोस्तों वो गागरोन में नहीं होता, तिलवाड़ा बाड़मेर में हुआ था, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है इनका देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग में वो लोक देवता माता सम्मिलित नहीं है? लोक देवता माता संबंधित नहीं, माता का नाम से संबंधित यहाँ से पूछा है। तेजा जी का माता का नाम राम प्यारी, गोगा जी बाछल, बाबू जी कमला दे और रामदेव जी मैणा दे। इसका राइट आंसर तेजा जी राम प्यारी नहीं है। तेजा जी का जो माता का नाम है दोस्तों, आप क्या नाम है आपको मैंने पहले ही बता रखा है, राम कुंवरी इनका नाम है, राम प्यारी नहीं है, राम कुंवरी है। अगला क्वेश्चन है इकतालीसवां देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सम्मिलित कौन सा इसमें से नहीं है? पाबूजी कोलू बिल्कुल सही है, तेजा जी पर्वत सर है, मल्लीनाथ पिछियाक नहीं है। मल्लीनाथ का संबंध अगर पूछा जाए तो कहाँ पर है? गोगा जी का गोगा मेड़ी है। तो मल्लीनाथ का कहाँ पर है दोस्तों? महेवा बाड़मेर में इनका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन जिनको तिलवाड़ा ही कहते हैं, तिलवाड़ा बाड़मेर राजस्थान के निम्नलिखित में से किस लोक देवता से जुड़ा हुआ है? तिलवाड़ा मल्लीनाथ जी से जुड़ा हुआ है। कब मेला लगता है वो यहाँ पर आप एक बार देख सकते हैं। सलका इनके पिता का नाम जानी देव, पत्नी इनकी माता का नाम था, पत्नी का नाम रूपल देव। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये वाला, क्वेश्चन नंबर इकतालीस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोक देवता जिसका मुख्य मंदिर लूणी नदी के किनारे स्थित। लूणी नदी आपको पता है राजस्थान में जो है बाड़मेर जिले में भी बहती है, बालोतरा जो वर्तमान में नया जिला बन गया है, अभी घोषणा हो चुकी है। तो जो लोक देवता जो है जहाँ पर मल्लीनाथ जी का जो मेला है वो लूणी नदी के किनारे आपको पता है, तिलवाड़ा लूणी नदी के किनारे वहां पर यह भरता है। और पंथ अगर बात करें तो कुंडा पंथ तेरह सौ निन्यानवे। राजस्थान में निम्न में से किस जिले में मुख्यमंत्री के द्वारा देवनारायण पेनोरमा का शिलान्यास किया गया है? तो आपको पता होगा देवनारायण जी जो गुर्जर संप्रदाय के लोग हैं, जो गुर्जर समुदाय के लोग हैं वो देवनारायण जी को मानते हैं। तो आपको पता होगा जो आसिंद भीलवाड़ा है वहाँ पर बिल्कुल राइट राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, आसिंद भीलवाड़ा वहाँ पर आपको ध्यान में रखना है 2018 में हुआ था 26 मार्च को। भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की फड़ पर डाक टिकट जारी किया था? बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर इनका राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2013 में क्वेश्चन पूछा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर होगा देवनारायण जी। अब देखो ये आपको ध्यान में रखना थोड़ा सा कि देवनारायण जी की फड़ सबसे पुरानी व सबसे लंबी फड़ है। यहाँ पे क्वेश्चन देखो दो बनता है कि देवनारायण जी की यानी कि राजस्थान के कौन से लोक देवता हैं जिसकी सबसे पुरानी फड़ है, और तो आपको लिखना देवनारायण जी। सबसे लंबी फड़ कौन सी है? तो कौन सी लंबी फड़ है सबसे? देवनारायण जी की। आपको पता है कि देव नारायण जी नाम कितना लंबा है तो फड़ भी क्या होगी? लंबी होगी। नाम लंबा होगा तो क्या होगा? पुराना होगा। तो आपको यह ट्रिक है, ठीक है। तो ट्रिक के लिए आपको नाम पुराना है यानी कि यह जो सबसे पुरानी फड़ देवरान देवनारायण जी की सबसे लंबी फड़ है। सबसे छोटी फड़ किसकी है? पाबू जी की है, जो सर्वाधिक लोकप्रिय फड़ है। गुर्जर भोपों के द्वारा जंतर वाद्य यंत्रों के साथ में ये फड़ का जो किया जाता है, वाचन किया जाता है। दो सितंबर उन्नीस सौ बानवे को, दो सितंबर उन्नीस सौ बानवे को पाँच रुपये का डाक टिकट जारी किया गया था। पाबूजी फड़ सबसे लोकप्रिय फड़, देखिए पाबूजी राठौड़ की जो फड़ है वो सबसे लोकप्रिय फड़ है, सबसे छोटी फड़ है और कम चित्रांकन किया गया है। देवनारायण जी की फड़ एक ऐसी फड़ जिसमें सर्वाधिक चित्रांकन है, सबसे कम चित्रांकन पाबूजी की फड़ में, सर्वाधिक चित्रांकन देवनारायण जी की फड़ में है। रामदेव जी के फड़ जो है वो नायक या कामड़ जाति के लोग रावण हत्ता वाद्य यंत्र के साथ में गाते हैं और पाबू जी के वो रे, जो रेबारी जाति है वो रावण हत्ता वाद्य यंत्र के साथ में गाते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिए, आसिंद भीलवाड़ा निम्नलिखित में से किस लोक देवता से संबंधित है? हमने बता दिया किससे संबंधित है दोस्तों? देवनारायण जी से संबंधित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाड़मेर में इलोजी की बारात किस अवसर पर निकाली जाती है? इलोजी की बारात आपको पता होगा दोस्तों होली के अवसर पर निकाली जाती है। और इलोजी मारवाड़ में छेड़छाड़ के लोक देवता के नाम से जाने जाते, छेड़छाड़ के लोक देवता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। होली के अवसर पर बाड़मेर में बारात निकलती है, होलिका के पति इनको माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, अकबर के विरुद्ध चित्तौड़गढ़ आक्रमण के समय कौन लोक देवता युद्ध करते हुए मारे जाते हैं? चित्तौड़ आक्रमण के समय पूछा है अकबर के खिलाफ, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा वीर कल्ला। ठीक है, आपको ध्यान में रखना ये राजस्थान के लोक देवता जो आक्रमण हुआ था चित्तौड़ दुर्ग के ऊपर अकबर ने, उस समय इन्होंने सहायता की थी। किसकी? अपने राजस्थान के जो शासक थे उनकी। वीर कल्ला जिनको चार हाथों वाले लोक देवता के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन आ सकता है चार हाथों वाला लोक देवता, तो आपको ध्यान में रखना वीर कल्ला। ठीक है।
और इनकी थोड़ी सी जो जानकारी वगैरह वो आप एक बार इनको देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरिया बाबा आराध्य देवता माने जाते हैं। भूरी बाबा किसके माने जाते हैं दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, गोडवाल के मीणाओं के बिल्कुल राइट आंसर होगा भूरिया बाबा। भूरिया बाबा पोसालिया सिरोही गोडवाना के मीणा के आराध्य देवता माना जाते हैं। सुगड़ी नदी के किनारे इनका मेला लगता है। मंदिरों के स्थानों को यहाँ पर सम्मिलित करना है, कौन सा सम्मिलित नहीं है। ओसिया मंदिर जोधपुर में बिल्कुल राइट है। सालासर बालाजी मंदिर अपने अगर बात करें तो चूरू में स्थित है। रणपुर का मंदिर पाली में है। जगदीश मंदिर भीलवाड़ा में नहीं है दोस्तों। जगदीश मंदिर अगर बात करें तो दोस्तों उदयपुर में स्थित है। इंपॉर्टेंट वेरी वेरी, तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना। नेक्स्ट दोस्तों सबसे लास्ट क्वेश्चन है आज के इस सेशन का, और राजस्थान के लोक देवताओं के संबंधित में ये लास्ट क्वेश्चन है आज का इस सेशन का। और ये इनके राजस्थान के लोक देवता से संबंधित आज तक जितनी भी परीक्षा उनसे जब सभी परीक्षा में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए वो सभी क्वेश्चन आज के सेशन में हमने ये एक ही वीडियो में कंप्लीट कोर्स है वो जो लोक देवता से संबंधित है वो हमने कंप्लीट कर दिया। लास्ट क्वेश्चन है कि जयमलोत राठौड़ को किस लोक देवता के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आलम जी महाराज, बिल्कुल राइट आंसर होगा ये। गुड्डा मलानी बाढ़ में लूणी नदी के किनारे राड़धरा क्षेत्र में इनकी ढाणी ठेले पर मंदिर स्थित है। आलम पशु मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीय के दिन लगता है, जो राजस्थान के बाड़मेर जिले में लगता है आलम पशु मेला, ठीक है। और घोड़ों का स्वर्ग जो कहते हैं वो दोस्तों गुड्डा मालानी को कहते हैं, जहाँ पर गुड्डा मालानी के धोरों में उनका मेला भरता है। आई होप दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये राजस्थान के लोक देवता से संबंधित आज तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं और अभी तक अगर बात करें इससे इस टॉपिक से संबंधित एक भी क्वेश्चन आपका बाहर किसी भी एग्जाम में नहीं जाएगा। वीडियो को पूरा आपने देख लिया है, इक्यावन क्वेश्चन अब तक अब तक है वो पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो हम लाने वाले हैं राजस्थान की लोक देवता जो लोक देवियाँ हैं उनके संदर्भ में। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक और नए नेक्स्ट वीडियो के साथ।